नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही एक इतनी बढ़िया सी सब्जी जो शायद आपने कभी ट्राई नहीं की होगी। यह है काजू gathiya ki Sabji। इसे गुजराती लोग काफ़ी ज़्यादा खाना पसंद करते हैं। अब गुजराती का नाम सुनते हैं ऐसे मत सोचिएगा कि ये मीठी होगी, ये बहुत ही टेस्टी सब्जी बनती है। उसके लिए आपको ले लेना है सबसे पहले काजू। ये मैंने ले लिया आधा कप जितने, और इसे हम बीच से काट लेंगे। छोटे टुकड़े ज़्यादा नहीं कीजिएगा, बस बीच से काट लेना। ये बहुत ही, जैसे देखिए पनीर की सब्ज़ी ये सब खाकर अगर आप बोर हो गए तो आप ये बना सकते हैं, बहुत ही बढ़िया लगती है एकदम। काजू gathiya कुछ अलग भी नाम है, खाने में भी अलग ही स्वाद है इसका। काजू को काटने के बाद कढ़ाई में हम डाल देंगे मक्खन, यानी कि बटर डाल दीजिए एक चम्मच, और काजू को भून लेना एक से दो मिनट के लिए। आप घी में भी भून सकते हैं, ज़रूरी नहीं है बटर में ही भूने, पर स्वाद काफ़ी अच्छा आता है। इन शॉर्ट आपको काजू को भून लेना है। उसके बाद निकालने के बाद उसी कढ़ाई में आपको डाल देना एक चम्मच और तेल। जैसे गर्म हो जाए एक चौथाई चम्मच जीरा, और इसी के साथ दो प्याज कटे हुए इसके अंदर डाल देंगे और दो हरी मिर्ची कटी हुई डाल देंगे। अब प्याज को आपको भूनना है, ज़्यादा लाल नहीं करना है प्याज को, हल्का सा गुलाबी हो जाए समझ लीजिए, एक से दो मिनट तक ही भूनें। इसका कच्चापन भी दूर हो जाएगा इतनी देर में। साथ ही साथ ना आधी छोटी चम्मच अदरक लहसुन के पेस्ट भी डाल देंगे ताकि साथ साथ में ये भी भुन जाए, अदरक लहसुन का कच्चापन भी दूर हो जाए। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक से दो मिनट के बाद ना प्याज हल्का सा गुलाबी हो गया है और इसका कच्चापन भी दूर हो गया है। तो अब इसके अंदर हम डाल देंगे दो से तीन टमाटर की प्यूरी, यानी टमाटर को काट कर मिक्सर में डालकर आपको पीस लेना है। तो बस वो डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लीजिए। मिक्स करने के बाद ढककर इसे धीमी आंच पर हम दो से तीन मिनट के लिए पकाएँगे। टमाटर ज़्यादा लाल नहीं आए थे इस बार, इसलिए आपको कलर ऐसा लग रहा है, काफ़ी कम कलर के टमाटर आए थे। तो बस दो से तीन मिनट के बाद आप देख सकते हैं अच्छे से टमाटर का कच्चापन भी दूर हो गया और पक गया है। तो इसके अंदर हम डालेंगे अमूल फ्रेश क्रीम। आप घर की मलाई भी डाल सकते हैं ताज़ी, मेरे पास वो नहीं थी अवेलेबल इसलिए मैंने अमूल फ्रेश क्रीम डाली है। एक दोनों एक जैसा ही काम करती है, एकदम क्रीमी अच्छा फ्लेवर आता है इससे। तो बस दो से तीन चम्मच जितनी डाल दें और एक से दो मिनट तक पकाएँ। उसके बाद इसके अंदर आपको डाल देना है स्वाद के अनुसार नमक, इसी के साथ आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला। आप नमक और मसाले आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। मसालों को एक मिनट तक अच्छे से पकाना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक मिनट के लिए अच्छे से पकाने के बाद अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ पानी। तो बस इसके अंदर हम डाल देंगे एक कप भरकर पानी। ज़्यादा पानी ना डालें, अच्छे से मिक्स कर लें और इसे उबाल आने तक पकाएँगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें उबाल आ गया है। एक बार मिक्स कर ले और अब इसके अंदर ये भुने हुए काजू डाल देंगे। आप डायरेक्ट काजू भी डाल सकते हैं, ऐसा ज़रूरी नहीं है, पर ये भुने हुए जो काजू होते हैं ना उससे स्वाद बहुत ही अच्छा आता है, एकदम बढ़िया फ्लेवर आता है। तो ज़रूर ऐड कीजिएगा। ढककर धीमी आंच पर चार से पाँच मिनट के लिए पकाएँगे, यानी कि बिल्कुल लो फ्लेम पर पकाना है आपको इसे।
चार से पाँच मिनट लगभग हो गए हैं और आप देख सकते हैं एकदम बढ़िया सी सब्ज़ी तैयार है। बस थोड़े से धनिया के पत्ते डाल दीजिए और लीजिए तैयार है। अब इसे आपको सर्व करना है प्लेट में या बाउल में या कटोरी में जिसमें आपको खाना है। ऊपर से आपको डाल देनी है गाठिया, जो बिल्कुल भी स्पाइसी नहीं होते, ये सिंपल वाले गाठिया डाल दिए, ऊपर से धनिया के और पत्ते। सच बता रही हूँ, आपको ऐसा लग रहा होगा कि अजीब लगेगी, पर ये बहुत ही बढ़िया लगती है गर्मा गर्म रोटी के साथ खाएँ। और मुझे कमेंट्स बताएँ कैसी लगी recipe. Thank you for watching.